जहां एक और सरकारें स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर बड़े बड़े दावे करती है और भरपूर ऑक्सीजन प्लांटों तथा वेंटिलेटर के बारे में प्रचार करते नहीं थकती है, वहीं दूसरी ओर कड़वी सच्चाई यह भी है कि सरकार मरीजों को मुख्य सुविधाएं तक उपलब्ध करवाने में असमर्थ है। यहाँ के सरकारी अस्पतालों की दुर्दशा इतनी अच्छी है कि यदि कोई मरीज को सरकारी अस्पताल में सरकारी एंबुलेंस की आवश्यकता पड़ जाए तो मरीज को सरकारी अस्पताल के कर्मचारियों को मोटी रकम देनी होगी और यदि कोई मरीज वह रकम देने में असमर्थ साबित होता है तो सरकारी अस्पतालों द्वारा मरीज को एंबुलेंस तक मुहैया नहीं करवाई जाएगी। ऐसी एक घटना पालघर जिले के मोखाड़ा से सामने आई है, जहां एक बार फिर सरकारी दावों की पोल खुल चुकी है। दरअसल पालघर में रहने वाले युवराज पार्थी के छह वर्षीय बच्चे अजय पार्थी की तबीयत 22 जनवरी को अचानक बिगड़ गई थी, जिसके बाद परिजनों ने अजय को त्र्यंबकेश्वर के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया, परंतु एक दिन उपचार के बाद ही अस्पताल के डॉक्टरों ने अजय को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाने को कहा, जिस वजह से परिजन पहले अजय को मोखाड़ा ग्रामीण चिकित्सक केंद्र ले गए, जिसके बाद वहां से उसे कुटीर सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां इलाज के दौरान छह वर्षीय अजय पार्थी की 25 जनवरी को रात 9 बजे के आसपास मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद परिजनों को अजय के शव को गांव ले जाना था, जिसके बाद परिजनों ने सरकारी अस्पताल में एंबुलेंस की मांग की तो सरकारी अस्पताल ने उनसे मोटी रकम की मांग की। आर्थिक तंगी से जूझ रहे परिजनों ने जब अपने हालात की जानकारी सरकारी अस्पताल के कर्मचारियों को दी तो उन्होंने परिजनों से अजय के शव को पैदल घर ले जाने को कह दिया और एंबुलेंस की सुविधा उपलब्ध कराने से इनकार कर दिया, जिसके बाद परिजन हताश होते हुए 25 से 30 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए भरी ठंड में बाइक पर अपने बच्चे के शव को गांव तक ले गए। अब यहां पर सवाल यह उठता है कि सरकार जब एक एंबुलेंस तक सरकारी अस्पताल के मरीजों को मुहैया नहीं करवा सकती तो अपने मुख से बड़ी बड़ी डींगे क्यों मारती है। जरूरत है इस मामले में सरकार को ध्यान देने की, जरूरत है इस मामले पे सरकारी अस्पतालों में सुचारू रूप से व्यवस्थाएं उपलब्ध करवाने की और साथ ही सरकारी अस्पतालों की व्यवस्थाओं को दुरुस्त करवाने की। Mirror Of Truth से शिवानी दुबे की रिपोर्ट। ऐसी ही और नई खबरें देखने के लिए बने रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करें Mirror Of Truth. वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें।